Hello friends, welcome to my YouTube channel Samrat education. दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप लोगों के लिए bsc agriculture first semester के एक विषय crop production technology second rabi crop का फर्स्ट लेक्चर लेकर आया हूँ। इस वीडियो में हम लोग गेहूँ के बारे में पढ़ेंगे। इसमें हम लोग गेहूँ का ओरिजिन पढ़ेंगे, इसका Area distribution क्या है, इसका क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे और दोस्तों इसका ओरिजिन पढ़ेंगे, इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस पढ़ेंगे, यील्ड पढ़ेंगे, तो सभी के बारे में पढ़ना है। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले wheat. Wheat का जो वैज्ञानिक नाम होता है, बॉटेनिकल नेम वो क्या होता है? तो wheat का बॉटेनिकल नेम होता है Triticum aestivum. Triticum aestivum wheat का बॉटेनिकल नेम होता है। किस फैमिली का है wheat? ग्रेमिनी फैमिली से बिलोंग करता है। इसका जो ओरिजिन है वह कहाँ है? साउथ वेस्टर्न एशिया इसका ओरिजिन है। तो दोस्तों एकदम बेसिक से बताऊंगा, आप लोगों को आसानी से समझ में आ जाएगा। तो गेहूं का वैज्ञानिक नाम क्या है? Triticum aestivum. किस फैमिली का है, किस कुल का है? तो ग्रेमिनी। इसका उत्पत्ति स्थल कहाँ है, ओरिजिन कहाँ है? South western Asia. अब थोड़ा सा हम लोग देख लेंगे कि इसके बारे में, गेहूं के बारे में। गेहूं को दोस्तों स्थानीय रूप से या गेहूं को दोस्तों जो ओरिजिन था वहाँ पे इसको कनक के नाम से भी जाना जाता है। किसको? गेहूं को। भारत में दोस्तों ये जो गेहूं है चावल के बाद दूसरी सबसे महत्वपूर्ण खाद्य फसल है। चावल पहली सबसे महत्वपूर्ण खाद्य फसल है भारत की, और चावल के बाद दूसरी सबसे महत्वपूर्ण खाद्य फसल कौन सी है? गेहूं है दोस्तों। यह कुल खाद्यान्न में लगभग एक तिहाई का योगदान करता है। जो गेहूं होता है कुल खाद्यान्न में लगभग एक तिहाई का योगदान करता है। पूरे देश में केवल बसंत प्रकार की दोस्तों जो बसंत ऋतु में गेहूं पैदा होते हैं उन्हीं की खेती की जाती है, वो उसी प्रकार की किस्म उगाया जाता है जो बसंत ऋतु में होता है। तो देखते हैं, गेहूं को स्थानीय रूप से गेहूं कनक के नाम से जाना जाता है। भारत में यह चावल के बाद दूसरी सबसे बड़ी या दूसरी सबसे महत्वपूर्ण खाद्य फसल है। यह कुल खाद्यान्न में लगभग एक तिहाई का योगदान करती है। पूरे देश में केवल बसंत प्रकार की गेहूं की किस्में उगाई जाती है। तो ये जो कि दोस्तों मैंने आप लोगों को बता दिया। अब हम लोग देखेंगे इसका क्लासिफिकेशन, वर्गीकरण। वर्गीकरण दोस्तों क्यों देख रहे हैं? क्योंकि दोस्तों पुराने ज़माने में बताया जाता है कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं अतीत में, या इसे पुराना ज़माना कर सकते हैं, अतीत में भारत में खेती के तहत गेहूं की चार प्रजातियां थी। कितनी प्रजातियां थी? चार प्रजातियां थी। तो सभी के बारे में हम लोग पढ़ेंगे, चारों प्रजातियों के बारे में विस्तार से पढ़ेंगे। तो पहला था ट्रिटिकम एस्टिवम, दूसरा था ट्रिटिकम ड्यूरम, तीसरा तीसरा था दोस्तों ट्रिटिकम डिस्कोकम और चौथा था ट्रिटिकम स्फेरोकोकम। तो सभी के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। सबसे पहले पढ़ेंगे ट्रिटिकम एस्टिवम के बारे में। तो दोस्तों जो ट्रिटिकम एस्टिवम है यह इरिगेटेड wheat है। तो इसे आम दोस्तों जो हम लोग जो रोटी खाते हैं वह ट्रिटिकम एस्टिवम का ही होता है। तो इसे आम रोटी या चपाती के गेहूं के रूप में भी जाना जाता है। इसे आम रोटी या गेहूं के चपाती के रूप में भी जाना जाता है।
सॉरी, इसे आम रोटी या चपाती गेहूं के रूप में भी जाना जाता है। यह गेहूं की सबसे महत्वपूर्ण प्रजाति होती है। देश में कुल गेहूं क्षेत्र से, सॉरी, देश में कुल गेहूं क्षेत्र के नब्बे प्रतिशत से अधिक पर इसी का कब्जा है। किसका दोस्तों? ट्रिटिकम एस्टिवम। दोस्तों जो ट्रिटिकम एस्टिवम गेहूं है वह दोस्तों जो है आम रोटी या चपाती के गेहूं के रूप में इसे जाना जाता है। हम लोग जो रोटी खाते हैं वह ट्रिटिकम एस्टिवम का ही होता है। यह गेहूं की सबसे महत्वपूर्ण प्रजाति होती है। देश में लगभग नब्बे प्रतिशत अधिक, नब्बे प्रतिशत से अधिक क्षेत्र पर इसी का कब्जा है। यह चपाती, इसका प्रयोग दोस्तों चपाती और बेकरी उत्पाद बनाने के लिए बहुत ही अच्छा होता है। इसका जो दोस्तों प्रयोग होता है वह चपाती और बेकरी उत्पाद बनाने के लिए बहुत ही अच्छा होता है। ड्वार्फिंग जीन नोरिन टेन को शामिल करके विकसित मैक्सिकन मैक्सिकन बौना गेहूं भारत में डॉक्टर एन ई बॉरलाग द्वारा पेश किया गया। तो ड्वार्फ जीन नोरिन टेन को किसका द्वारा पेश किया गया था भारत में? तो एन ई बॉरलाग के द्वारा, डॉक्टर एन ई बॉरलाग के द्वारा भारत में नोरिन टेन को शामिल करके मैक्सिकन बौना गेहूं भारत में पेश किया गया था, जिसकी दोस्तों प्रजातियां हैं जी डब्ल्यू चार सौ छियानवे, जी डब्ल्यू पाँच सौ तीन, जी डब्ल्यू तीन सौ छाछठ, जी डब्ल्यू एक सौ तिहत्तर। ये सब गेहूं की ड्वार्फ प्रजातियां हैं। आज के समय में जो गेहूं होती है यही सब ड्वार्फ प्रजातियां हैं। पहले के ज़माने में गेहूं होते थे पाँच छः फुट के, हम लोगों से बड़े बड़े गेहूं होते थे, पाँच फुट के छः फुट के गेहूं होते थे पहले के ज़माने में। तो आप लोग पूछेंगे अपने बड़े बुजुर्गों से तो वो लोग बताएंगे। आगे देखते हैं अगली प्रजाति कौन सी थी, ट्रिटिकम ड्यूरम। तो इसे मुख्य रूप से मार्कोनी या ड्यूरम गेहूं के रूप में जाना जाता है। जो ट्रिटिकम ड्यूरम गेहूं होता है यह अनइरिगेटेड होता है, ये इसे सिंचाई की आवश्यकता नहीं होती है। इसे मुख्य रूप से मार्कोनी या ड्यूरम गेहूं के रूप में जाना जाता है। इसे ट्रिटिकम ड्यूरम प्रजाति का जो गेहूं होता है उसे, जो मुख्य रूप से मध्य और दक्षिणी भारत में वर्षा आधारित परिस्थितियों में खेती करने के लिए सीमित होता है। जो मुख्य रूप से कहाँ कहाँ सीमित होता है दोस्तों, मध्य और दक्षिणी भारत में वर्षा आधारित परिस्थिति में खेती करने के लिए सीमित होता है। जंग लगने की उच्च संवेदनशीलता के कारण इसकी खेती वर्षा आधारित परिस्थितियों में सबसे आसान थी। जंग लगने की उच्च संवेदनशीलता के कारण इसकी जो खेती थी वर्षा आधारित परिस्थिति में सबसे आसान थी। इसका प्रयोग सूजी, रवा, लड्डू, मैक्रोनी और भाखरी बनाने के लिए अच्छा होता है। इसका जो प्रयोग होता है सूजी, रवा, लड्डू, मैक्रोनी और भाखरी आदि बनाने के लिए बहुत ही अच्छा होता है, बहुत ही उपयुक्त होता है। गुजरात में यह भाल क्षेत्र में उगाया जाता है। इसके बीज मोटे और हल्के होते हैं। किसके दोस्तों? ट्रिटिकम ड्यूरम के। इस गेहूं को भालिया जी डब्ल्यू एन और सॉरी भालिया जी डब्ल्यू वन और ए टू जीरो सिक्स के नाम से भी जाना जाता है। तो यह हो गया ट्रिटिकम ड्यूरम। इससे पहले मैंने बताया ट्रिटिकम एस्टिवम, सबके बारे में फिर से बताऊंगा, आप लोगों को समझ में आ जाएगा आसानी से। अगला प्रजाति देखते हैं ट्रिटिकम डिकोकम।
इसे एमर गेहूं के रूप में भी जाना जाता है। जो ट्रिटिकम डिकोकम होता है इसे एमर गेहूं के रूप में भी जाना जाता है, जो महाराष्ट्र, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और गुजरात के कुछ हिस्सों में उगाया जाता है। कहाँ पे उगाया जाता है ट्रिटिकम डिकोकम गेहूँ? कहाँ कहाँ पे दोस्तों? महाराष्ट्र, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, गुजरात के कुछ हिस्सों में उगाया जाता है। गुजरात में यह पोरबंदर से शुरू होकर जाम खंभालिया तक सौराष्ट्र के समुद्र तट बेल्ट पर कुछ सौ हेक्टेयर में उगाया जाता है। सिर्फ दोस्तों सौ हेक्टेयर में इस प्रजाति की जो गेहूँ होती है उसकी खेती की जाती है। और दोस्तों आप लोगों को एक इंपॉर्टेंट बात बता दूं कि यदि आप लोगों को इसका पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक और व्हाट्सएप नंबर दिया गया है, मैसेज करके आप लोग इसका पीडीएफ ले सकते हैं। और दोस्तों इस चैनल पर आप लोगों को bsc agriculture fourth semester के सभी विषय की तैयारी कराई जाएगी, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा। तो हम लोग कौन सी प्रजाति देख रहे हैं? ट्रिटिकम डिकोकम। इसे दोस्तों एमर गेहूं के रूप में भी जाना जाता है, जो महाराष्ट्र, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और गुजरात के कुछ हिस्सों में उगाया जाता है। गुजरात में यह पोरबंदर से शुरू होकर जाम खंभालिया तक सौराष्ट्र के समुद्र तट बेल्ट पर कुछ सौ हेक्टेयर में उगाया जाता है। कितने हेक्टेयर में दोस्तों? कुछ सौ हेक्टेयर में उगाया जाता है। इसकी गर्मी सहने की क्षमता बहुत अधिक होती है। इस, इसकी दोस्तों जो गर्मी सहने की क्षमता होती है बहुत अधिक होती है। और अनाज भरने के दौरान गर्मी के नुकसान के डर के बिना दिसंबर और जनवरी के अंत तक बोया जा सकता है। यह दक्षिण भारतीय व्यंजन उपमा के लिए बहुत ही अच्छा होता है। यह दक्षिण भारतीय व्यंजन किसके लिए बहुत ही उपयोग होता है दोस्तों? उपमा के लिए। तो मैंने आप लोगों को तीनों प्रजातियां बता दी। एक बार मैं फिर से आप लोगों को प्रजातियां बता दूं तो उसमें पहला था ट्रिटिकम एस्टिवम। ये दोस्तों आम और रोटी जो होती है, हम लोग जो चपाती खाते हैं उसके रूप में इसे जाना जाता है। यह गेहूँ सबसे महत्वपूर्ण गेहूँ गेहूँ की प्रजाति होती है। देश में कुल गेहूँ के क्षेत्र से नब्बे प्रतिशत से अधिक पर इसी का कब्जा है। इसका प्रयोग चपाती और बेकरी उत्पाद के लिए बहुत ही अच्छा होता है। डॉक्टर एनी बोरलाग ने नोरिन टेन को शामिल करके ड्वार्फिन जी नोरिन टेन को शामिल करके विकसित मैक्सिकन बौना गेहूं भारत में पेश किया था, जिसकी प्रजातियां जी डब्ल्यू चार सौ छियानवे, जी डब्ल्यू पाँच सौ तीन, जी डब्ल्यू तीन सौ छियासठ। तो यह दोस्तों हमारा हो गया ट्रिटिकम एस्टिवम। इसके बाद हम लोगों ने देखा ट्रिटिकम ड्यूरम। इसे यह क्या होता है? इसे मुख्य रूप से मार्कोनिया ड्यूरम गेहूं के रूप में जाना जाता है, जो मुख्य रूप से मध्य और दक्षिणी भारत में वर्षा आधारित परिस्थितियों में खेती करने के लिए सीमित होता है। जंग लगने की उच्च संवेदनशीलता के कारण इसकी खेती वर्षा आधारित परिस्थिति में सबसे आसान थी। यह इसका प्रयोग सूजी, रवा, लड्डू, मैक्रोनी और भाखरी बनाने के लिए किया जाता है। गुजरात में यह भाल क्षेत्र में उगाया जाता है। इसके बीज मोटे और हल्के होते हैं। इस गेहूं को भालिया जी डब्ल्यू वन और ए दो सौ छः के नाम से भी जाना जाता है। इसके बाद हम लोगों ने तीसरा देखा ट्रिटिकम डिकोकम। यह क्या होता है? इसे एमर गेहूं के रूप में जाना जाता है, जो महाराष्ट्र, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और गुजरात के कुछ हिस्सों में उगाया जाता है। गुजरात में यह पोरबंदर से शुरू होकर जाम खंभालिया तक सौराष्ट्र के समुद्र तट बेल्ट पर कुछ सौ हेक्टेयर में उगाया जाता है। इसके अंदर गर्मी सहने की क्षमता अधिक होती है और अनाज भरने के दौरान गर्मी के नुकसान के डर के बिना दिसंबर और जनवरी के अंत तक बोया जा सकता है। यह दक्षिण भारतीय व्यंजन उपमा के लिए बहुत ही उपयुक्त होता है, बहुत ही अच्छा होता है। अब हम लोग देखेंगे Area distribution. विश्व के प्रमुख गेहूं उत्पादक देश चीन, भारत, संयुक्त राज्य अमेरिका, रूस और फ्रांस हैं। विश्व में दोस्तों यदि आप लोगों से पूछ दिया कि प्रमुख गेहूं उत्पादक देश कौन कौन से हैं, तो चीन, चीन के बाद भारत, भारत के बाद संयुक्त राज्य अमेरिका, रूस और फ्रांस है। दुनिया में गेहूं की खेती लगभग दो सौ उनतालीस मिलियन हेक्टेयर क्षेत्र में की जाती है। दुनिया में गेहूं की खेती कितने क्षेत्र पर की जाती है? दो सौ उनतालीस मिलियन हेक्टेयर क्षेत्र में गेहूं की खेती की जाती है दुनिया में, जिनमें कुल चार सौ पच्चीस दशमलव पाँच मिलियन टन अनाज का उत्पादन होता है। चार सौ पच्चीस दशमलव पाँच मिलियन टन अनाज का उत्पादन होता है। तो दोस्तों विश्व के प्रमुख गेहूं उत्पादक देश चीन, भारत, संयुक्त राज्य अमेरिका, रूस और फ्रांस हैं। दुनिया में गेहूं की खेती लगभग दो सौ उनतालीस मिलियन हेक्टेयर क्षेत्र में की जाती है, जिसमें कुल चार सौ पच्चीस दशमलव पाँच मिलियन टन अनाज का उत्पादन होता है। भारत में यदि हम दोस्तों गेहूं उत्पादन की बात करें तो भारत में गेहूं प्रमुख गेहूं उत्पादक राज्य उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, बिहार, महाराष्ट्र और गुजरात है। कौन कौन से दोस्तों उत्तर प्रदेश में प्रमुख गेहूं उत्पादक राज्य है? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, बिहार, महाराष्ट्र और गुजरात। वर्ष 2015-16 के दौरान इसकी खेती 935 लाख टन के उत्पादन के साथ 935 लाख टन के उत्पादन के साथ 302.27 लाख हेक्टेयर क्षेत्र में की गई थी। कितने क्षेत्र में दोस्तों? तीन सौ दो दशमलव दो सात, तीन सौ दो दशमलव दो सात लाख हेक्टेयर क्षेत्र में इसकी खेती की गई थी, जिसमें 935 लाख टन के उत्पादन किया गया। अन, इसमें दोस्तों अनाज की यदि हम औसत उत्पादकता बताएं तो तीस दशमलव सॉरी तीन हजार तिरानवे किग्रा प्रति हेक्टेयर के हिसाब से दोस्तों जो उपज है वह प्राप्त हुई थी। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही आप लोगों को बताऊंगा। अगले वीडियो में आप लोगों को इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस, यील्ड दोस्तों और आगे की सभी चीज़ पे बताया जाएगा, कल्चरल प्रैक्टिसेस। तो यदि वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और यदि आप लोगों को इसका पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक और व्हाट्सएप नंबर दिया गया है, मैसेज करके आप लोग इसका पीडीएफ ले सकते हैं। धन्यवाद, जय हिंद।